Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Sylvia Plath की एक बहुत ही फेमस पोएम के बारे में जिसका नाम है Daddy. ये पोएम 1962 में लिखी गई थी और 1965 में इसे पब्लिश किया गया था पोस्टह्यूमसली, यानी उनकी डेथ के बाद, उनकी कलेक्शन एरियल में। फ्रेंड्स, जब ये पोएम लिखी गई थी तो उनकी लाइफ में एक बहुत ही डार्क पीरियड चल रहा था और वो बहुत डिप्रेस थी, जिसका असर उनकी पोएम में देखने को मिलता है। इस पोएम को कंपोज करने से एक महीने पहले वो अपने हस्बैंड टेड ह्यूज से अलग हो गई थी और चार महीने बाद उन्होंने सुसाइड कर लिया। इस पोएम में पोएट अपने फादर, अपने Daddy को एड्रेस करती हैं, जिनकी बहुत ही डार्क और ऑप्रेसिव यादें हैं पोएट के माइंड में। फ्रेंड्स, पोएट के जो फादर थे वो एक जर्मन इमिग्रेंट थे, तो इस पोएम में हिटलर और नाजी और जर्मनी की जो शहरें हैं उनके बारे में बहुत कुछ बात की गई है। पोएट अपने फादर के इन्फ्लुएंस से फ्री होना चाहती हैं और इस पोएम में उन्होंने यही बताया है। फ्रेंड्स, Sylvia Plath एक अमेरिकन पोएट, नॉवलिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर थी। उनकी जन्म हुई थी 27 अक्टूबर 1932 में और उनकी डेथ हुई थी 11 फरवरी 1963 में। उन्हें पुलित्जर प्राइज़ भी मिला था 1982 में, वो भी पोस्टह्यूमसली, यानी उनकी डेथ के बाद। और उनकी फेमस वर्क्स में the Colossus and other poems, Ariel and the bell jar, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। You do not do, you do not do, यानी अब ऐसा नहीं हो सकता, अब ऐसा नहीं चलेगा, आप ऐसा नहीं कर सकते। Any more black shoe in which I have lived like a foot, यानी मैंने अपनी ज़िंदगी ऐसे ही जी है मानो मैं कोई पैर हूँ जो एक काले जूते में बंद है और हिल भी नहीं सकता, मगर अब ऐसा नहीं चलेगा। For thirty years poor and white, यानी थर्टी ईयर्स के लिए मैंने अपनी ज़िंदगी ऐसी ही जी है, बिना कोई लग्जरी के, बिना कोई कलर के, यानी मेरी लाइफ बोरिंग और रेस्ट्रिक्टेड थी तीस सालों तक, मगर अब नहीं। Barely daring to breathe और अच्छू, और इतनी भी हिम्मत नहीं थी मुझ में कि मैं सांस लूं या छींकूं। आछू का मतलब यहाँ पर है छींकना। Daddy I have had to kill you, यानी Daddy मुझे आपको मारना ही पड़ता। You died before I had time, मगर आपकी डेथ हो गई इससे पहले कि मैं आपको मार पाती।
Marble heavy a bag full of God यानी यहाँ वो अपने फादर को डिस्क्राइब करती हैं कि उनके पिता मार्बल की तरह हैवी थे, भारी थे और ऐसा शरीर था मानो कि वो एक बैग हो जो गॉड से यानी भगवान से भरा हुआ है। फ्रेंड्स, ये इसलिए कहा गया है क्योंकि उनके फादर बहुत धार्मिक थे, यानी एक तरह से कहें तो एक्सट्रीमिस्ट थे। Ghastly statue with one grey toe big as a Frisco seal. और वो एक डरावने स्टैचू, एक मूर्ति की तरह थे जिसकी एक टो यानी एक पैर की उंगली जो है वो सैन फ्रांसिस्को सील जो थी उसकी तरह थी, भारी और ग्रे रंग की। And a head in the freakish Atlantic, और आपका सिर अटलांटिक ओशन के पास था। Where it pours bean green over blue, जहाँ नीले रंग और हरे रंग के पानी आपस में मिक्स हो जाते हैं, उस अटलांटिक ओशन में आपका सिर है। In the waters of beautiful Nauset, और ये कहाँ है तो नॉसेट नाम की टाउन में जो कि मैसाचुसेट्स में है। यानी पोइट यही कह रही हैं कि उनके पिता इतने बड़े थे, इतने मॉन्स्ट्रस थे कि वो पैसिफिक से लेकर के अटलांटिक तक फैले हुए थे, इतने बड़े मॉन्स्टर थे वो। I used to pray to recover you, और मैं प्रे करती थी, प्रार्थना करती थी कि आप रिकवर हो जाएं और मौत से मेरे पास वापस लौट आएं। अच डू, और फिर जर्मन लैंग्वेज में कहती थी O you. In the German language in the Polish town, यानी मैंने जर्मन लैंग्वेज में प्रार्थना की पोलैंड के एक शहर में। Scraped flat by the roller of wars wars wars, और एक ऐसे शहर में जिसे बर्बाद कर दिया था वॉर्स ने, यानी जंग ने। यानी वहाँ भी जंग के जो टैंक थे वो पहुँच चुके थे और उन्होंने उस पूरे इलाके को बर्बाद कर दिया था। ऐसे इलाके में जाके भी मैंने आपके लिए प्रेयर किया है। But the name of the town is common, मगर इस शहर का नाम बहुत ही कॉमन है, तो मैं नहीं जानती कि ये आपका शहर है या कोई और। फ्रेंड्स, उनके फादर एक जर्मन इमिग्रेंट थे, तो वो ढूंढ रही हैं कि आखिर उनके फादर का जो होम टाउन था वो कहाँ था, लेकिन वो नाम इतना कॉमन है कि वो उसे ढूंढ नहीं पा रही हैं। लगभग सभी शहरों का नाम वैसा ही है। My Polack friend says there are a dozen or two, यानी मेरे इस पॉलिश फ्रेंड का कहना है कि इस नाम के दर्जनों शहर हैं यहाँ पर, तो आपका शहर ढूंढना मेरे लिए बहुत मुश्किल है।
So I never could tell where you put your foot your root. तो इसलिए मैं नहीं बता सकती कि कहाँ आपके कदम पड़े थे और कहाँ आपकी जड़ें हैं, यानी आपका घर कहाँ है, कौन से शहर में, मैं ये नहीं जानती हूँ। I never could talk to you, the tongue stuck in my jaw. यानी मैं आपसे कभी बात नहीं कर पाती थी, क्योंकि ऐसा लगता था कि जब भी मैं आपसे बात करने की कोशिश करती हूँ, मेरी ज़ुबान मेरे जॉज में, यानी मेरे जबड़े में फंस जाती थी। मुझ में इतनी हिम्मत ही नहीं होती थी कि मैं आपसे कभी बात कर सकूं। It stuck in a barbed wire snare, itch itch itch. यानी मुझे ऐसा लगता था कि मेरी टंग यानी मेरी ज़ुबान जो है वो किसी बार्ब वायर में यानी कंटीली तारों के जाल में फंस गई है। और ये जो इच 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 है ये एक तरह का साउंड है जो उन तारों में फंसने के कारण हो रहा है। यानी मेरी ज़ुबान जो है वो कंटीली तारों में फंस गई है और इसलिए मैं शायद बोल नहीं पा रही हूँ। I could hardly speak, यानी मैं शायद ही बोल पाती थी, बहुत मुश्किल होती थी मुझे। I thought every German was you, और मुझे लगता था कि हर एक जर्मन आप ही हैं। एंड द लैंग्वेज ऑब्सीन, और वो लैंग्वेज मुझे ऑफेंसिव लगती थी, डिस्गस्टिंग लगती थी। यानी मुझे हर जर्मन में आप ही नज़र आते थे और मुझे इस लैंग्वेज से नफ़रत हो गई थी, ये मुझे डिस्गस्टिंग लगती थी। एन इंजन एन इंजन, यानी ये जर्मन लैंग्वेज जो कि बहुत ऑफेंसिव है वो किसी ट्रेन की इंजन की तरह है। Chuffing me off like a Jew, a Jew to Dachau, Auschwitz, Belsen. और ये इंजन मुझे किसी ज्यू की तरह एक कंसंट्रेशन कैंप में लेकर चली गई जो इन जगहों पर है। I began to talk like a Jew, यानी मैं एक ज्यू की तरह ही बात करने लगी। I think I may well be a Jew, और मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं एक ज्यू हो भी सकती हूँ या मैं एक ज्यू बन गई हूँ। इस तरह से मैं बात करने लगी हूँ। The snows of Tyrol, the clear beer of Vienna are not very pure or true. अब स्पीकर उस ट्रेन पर खुद को इमेजिन करते हुए कहती है कि ऑस्ट्रिया का जो शहर है टायरोल, उसकी बर्फ़ और उसके कैपिटल वियना के जो बियर हैं वो इम्प्योर हैं, सच्चे नहीं हैं, जैसा दिखाई देते हैं वैसे वो हैं नहीं। With my gypsy ancestors and my weird luck and my tarot pack and my tarot pack, यानी कि मेरी दादी या नानी जिप्सी थीं और साथ ही मेरी किस्मत भी अजीब है और मेरे पास टैरो कार्ड्स हैं जिससे लोग भविष्य बताते हैं और जिन्हें जिप्सीज रखते हैं। I may be a bit of Jew, तो इन चीज़ों को देखकर लगता है कि मैं थोड़ी सी ज्यू हो सकती हूँ। यानी मेरी दादी या नानी जिप्सी थी और मेरी किस्मत भी अजीब है और साथ ही मेरे पास टैरो कार्ड्स हैं, तो ये सब देख के लगता है कि शायद मैं एक ज्यू हो सकती हूँ।
I have always been scared of you, यानी मुझे हमेशा आपसे डर लगता था। With your Luftwaffe and your gobbledygook. Friends, Luftwaffe German air force को कहा जाता है और गॉबलडीगू का मतलब होता है बेकार बातें जिनका कोई अर्थ ना हो। तो मुझे आपके एयरफोर्स और आपकी बेकार बातें दोनों से ही डर लगता था। And your neat moustache and your Aryan eye bright blue, और साथ ही आपकी मूछों से जो नीट थी और आपकी चमकीदार नीली आँखों से जो बहुत डराती थी मुझे, क्योंकि ये मुझे जर्मन्स की या हिटलर की याद दिलाती थी। यानी आपकी मूछें थीं, आपकी नीली आंखें थीं और ये मुझे डराया करती थीं। Panzer man, Panzer man, oh you. Friends, Panzer man जो होता है वो जर्मन टैंक ड्राइवर को कहा जाता है। तो पोएट कहती हैं कि आप भी पैंजर मैन थे। Not God but a swastika, यानी आप कोई गॉड या भगवान नहीं थे बल्कि एक स्वास्तिका थे जो जर्मन नाजी रजीम का सिंबल था। So black no sky could sweep through, और आप एक बिल्कुल काले आसमान की तरह थे जिससे रोशनी पार नहीं हो सकती है। Every woman adores a fascist, यानी हर औरत को एक फासिस्ट पसंद आते हैं। The boot in the face, the brute brute heart of a brute like you, जो उन्हें मारते हैं और जिनका एक दिल एक ब्रूट की तरह होता है, यानी बहुत बुरा होता है। यानी फ्रेंड्स, यहाँ पर औरतों के बारे में कहा जा रहा है कि औरतों को बुरे लोग यानी फासिस्ट पसंद आते हैं और पोइट यहाँ पर उनकी भी आलोचना कर रही है क्योंकि ऐसे फासिस्ट लोग जो होते हैं वो उन्हें मारते हैं और फिर भी वो उन्हें पसंद करती हैं। You stand at the blackboard daddy in the picture I have of you, यानी मेरे पास आपकी एक तस्वीर है जिसमें आप एक ब्लैक बोर्ड के पास खड़े हैं। A cleft in your chin instead of your foot, but no less a devil for that. यानी आपकी चिन जो है वो कटी हुई है। क्लेफ्ट का मतलब होता है एक कट होना जिससे वो दो हिस्सों में बटे, यानी आपकी चिन जो है वो दो हिस्सों में है आपके पैरों की जगह। फ्रेंड्स, इसका मतलब ये है कि जो डेविल होते हैं उन्हें माना जाता है कि उनके पैरों में एक कट होता है, वो दो हिस्सों में बटी हुई होती है। लेकिन यहाँ पर पोइटस कह रही हैं कि भले ही आपके पैर में क्लिफ्ट नहीं था मगर आपकी चिन में क्लेफ्ट है और इसीलिए आप एक डेविल हैं। No not any less the black man who bit my pretty red heart in two, यानी आप उतने ही बुरे हैं, डेविल हैं, जितना वो ब्लैक मैन जिसने मेरे दिल को दो टुकड़ों में बांट दिया, यानी जिसने मेरा दिल तोड़ दिया, उस इंसान की तरह आप भी बुरे हैं, आप भी एक डेविल हैं।
I was ten when they buried you यानी जब आपको दफनाया गया तो मैं बस दस साल की थी। At twenty I tried to die and get back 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 to you और जब मैं बीस की हुई तो मैंने मरने की कोशिश की इस उम्मीद में कि मैं आपको वापस से पा सकूँगी, मैं वापस आपके पास चली जाऊँगी। I thought even the bones would do और मुझे लगा कि आपके बोन्स के साथ दफनाया जाना भी मेरे लिए काफ़ी होगा। But they pulled me out of the sack and they stuck me together with glue यानी कि मेरी ये कोशिश बेकार हो गई क्योंकि उन लोगों ने मुझे मरने नहीं दिया, मुझे बचा लिया और वापस से ठीक कर दिया, जोड़ कर दिया। यानी ऐसा कर दिया मानो मुझे ग्लू से वापस से उन्होंने जोड़ दिया हो। And then I knew what to do और तब मैं समझ गई कि मुझे क्या करना है। I made a model of you a man in black with a Mein Kampf look यानी मैंने आपका एक मॉडल बनाया, जो एक ब्लैक मैन का था और देखने में बिल्कुल नाजी लगता था। फ्रेंड्स मेन कैफ जो है वो हिटलर की एक प्रोज वर्क है। तो पोइट यहाँ पर इसका यूज़ इसीलिए करती हैं ताकि वो हिटलर से उस स्टैचू के कनेक्शन को बता सके। यानी उनके लिए उनके फादर हिटलर की समान थे, एक डिक्टेटर थे और जो स्टैचू उन्होंने बनाया था, वो एक ब्लैक मैन का था जिसकी लुक बिल्कुल नाजी की तरह थी। And a love of the rack and the screw और उस मॉडल को रैक एंड स्क्रू पसंद था, यानी टॉर्चर करना पसंद था, किसी को परेशान करना पसंद था, यानी वो बिल्कुल हिटलर की तरह या आपकी तरह था। And I said I do I do और मैंने उससे शादी कर ली। I do करके मैंने शादी को एक्सेप्ट कर लिया। So daddy I am finally through तो Daddy मैंने आपको दोबारा पा लिया। The black telephone's off at the root the voices just can't warm through यानी वो ब्लैक टेलीफोन जो मुझे आपसे जोड़ कर रखता था, उसकी जड़ें ख़राब हो चुकी है और अब उससे कोई आवाज़ नहीं आ सकती है, क्योंकि मैंने तो आपको दोबारा पा लिया है उस स्टैचू के रूप में जिससे मैंने शादी कर ली। If I have killed one man I have killed two यानी अगर मैंने उस समय एक इंसान को मारा होता तो मैं एक नहीं दो इंसान को मारती। The vampire who said he was you and drank my blood for a year यानी दूसरा वो मॉडल जिससे मैंने शादी कर ली, मगर वो असल में एक वैम्पायर था, एक पिशाच था, जिसने एक साल तक मेरा खून पिया, यानी मुझे बहुत परेशान किया, टॉर्चर किया। Seven years if you want to know मगर असल में ऐसा सात साल तक चला, अगर आप ये बात जानना चाहते हैं तो।
Daddy you can lie back now, यानी Daddy अब आप लेट सकते हैं, रेस्ट कर सकते हैं। There's a stake in your fat black heart, यानी आपके काले दिल में एक लकड़ी का टुकड़ा है, स्टेक है, जिससे वैम्पायर्स को मारा जाता है, वो आपके दिल में है, यानी आप भी एक वैम्पायर थे। And the villagers never liked you, और आप जिस गांव में रहते थे वहाँ के लोग आपको पसंद नहीं करते थे। They are dancing and stamping on you, यानी कि वो आपकी डेड बॉडी के पास नाच रहे हैं, उस पर कूद रहे हैं। They always knew it was you, क्योंकि वो जानते थे कि आप ही वो हैं। आप क्या हैं? आप एक वैम्पायर हैं। उनके लिए भी आपने उन्हें भी बहुत परेशान किया, उनकी भी खून चूसी है। Daddy daddy you bastard, I am through, यानी Daddy आप एक बास्टर्ड हैं, एक घटिया इंसान हैं और मैं अब आपके बारे में बात कर चुकी हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। ये थी Daddy by Sylvia Plath.